यह अनुपम जैसे युवालों के बात सीधी सी यह है कि नोट बंदी के बाद जो विकास दर्थी वो हर क्वाटर में हर तिमाही में कम होती चली गई तो इसमें क्या ताज़ुब की बात है कि आप उसी सेक्टर पर आगात करते हैं पहले नोट बंदी द्वारा फिर जीएस्टी द्वारा चहां पर नौक्रियां गयर गयर क्रिशी छेत्र में उत्पन्न होती हैं तो इसमें क्या ताज़ुब के बात है कि बेरोज़गारी बढ़ेगी और यह ध्यान रहे कि इस सरकार ने तो इस मामले को बिल्कुल तवज्ज कर दिये वही डेटा जिसको वह यह चालेंज कर रहे थे तीन महीना पहले तो दिकत तो यह है कि यह तो मानने को नहीं तयार है कि यहां दिकत है और यह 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 भी हमारे विपक्ष की मतलब बदनसीबी और हमारे देश की बदनसीबी और हमारे युगाउं की बदनसीबी यह कि विपक्ष जिसको ये बात बतानी चाहिए थी कि UPA के दौरान हर साल 75 लाख नए धैर प्रिशी छेत्र में नौक्रियां पैदा हो रही थी अधिकतर अधिकतर निजी छेत्र में 75 लाख तब और तेरह के बाद आप यह पाते हैं कि वह संख्या गिर जाती है केवल 29 लाख हो जाती है जिससे और मिलियंज अव यांग जॉइनिंग दे लेवर फोर्स अभी यह क्यों कि पढ़े लिखे जा रहे हैं पिछले 15 साल में यह बड़ा परिवर्तन हमारे देश में आया है मतलब सेके मिलाओं बच्चियों को मिलाकर बच्चियों को आप जोड़े रही है जेंडर पारिटी किसा 58 प्रतिशत था ग्रोस अन्रोल्मेंट रेशो 2010 में वह बढ़ करके 85 प्रतिशत हो गया आप किसी भी गाव में चले जाए जहारकंड उतर प्रदेश बिहार राजिस्थान कि खुशी होती इतना आनंद आता है कि वह बच्चियां जा रही हैं मगर उनकी उमीदों पर पानी फेरने के लिए जिम्मेदार कौन है हम सब जाते हैं